तो अपने जू के विजिटर्स को मोनोरेल इतनी ज़्यादा पसंद आ रही है कि यहाँ पे लंबी लाइन लग रही है और लंबी लाइन को रिजोल्व करने के लिए मैंने जो है यहाँ पे अब ट्वेंटी मोनोरेल चला दी है। पहले दस चलाई थी, वो काफ़ी सही चल रही थी। तो मैंने जो मैक्स लिमिट थी एक स्टेशन पे चलाने की वो बीस थी तो वो बीस सेट कर दिया है। और अब बैलेंस भी काफ़ी अच्छा खासा हो चुका है। सेवेंटी टू थाउज़ेंड डॉलर हो चुके हैं तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आ रहा है मोनोरेल से। और मैं इस प्रॉफिट से काफ़ी सारे एनिमल्स भी ले आया हूँ। और अभी फ़िलहाल यहाँ पे ट्रांसफॉर्मर शायद ओवरलोड हो गया है। इसको एक बार रिपेयर करा लेते हैं। वैसे मैकेनिक बुला रखा है, आ ही रहा होगा। ये ट्रांसफॉर्मर इस मोनोरेल को पावर देता है, इसीलिए शायद ये अभी मोनोरेल आराम से जा रही है। ये ट्रांसफॉर्मर शायद पूरी प्रॉपर पावर नहीं दे रहा है, थोड़े से धुएँ वगैरह उठ रहे हैं इसमें से। अब ये एक बार रिपेयर हो जाएगा तो फिर ठीक हो जाएगा। और बाकी यहाँ पे ELEPHANT बार बार इन फेंसेस को तोड़ रहा था तो मैंने यहाँ फेंसेस चेंज कर दिए हैं। अब ये इलेक्ट्रिक वाली लगा दी है, तो ये इलेक्ट्रिक वाली फेंसेस हैं तो हाथी इनके पास नहीं आएगा। और बाकी जो है मैं काफ़ी सारे नए एनिमल्स भी ले आया हूँ। और अभी जू में काफ़ी सारे चेंजेस भी कर दिए हैं। एक तो मैंने यहाँ पे थोड़ा डेकोरेशन का चेंज किया है, यहाँ पे ये ट्री लगाया है और इधर यहाँ पे ये गुल्पी सोडा वगैरह के ओपन कर दिए हैं। मतलब यहाँ सोडा का है, यहाँ इंफॉर्मेशन काउंटर है और यहाँ बैलून्स का है। ये अभी ओपन नहीं है, ये अभी ओपन कर देता हूँ मैंने। इन्हें मुझे पावर सप्लाई करनी है। और उसके अलावा यहाँ पे भी मैंने जो है ये आउटलेट्स थोड़ी सी ओपन कर दी हैं। ये सोडा की है इधर इधर ये काउ मिल्क की है और इधर ये एनर्जी ड्रिंक का कोई पिप शॉट करके इसकी लगा दिया है। और बाकी इसके अलावा मैं एनिमल्स में जो है जराफ लेके आ गया हूँ। तो जराफ का ये रहा, ये यहाँ पे जराफ के लिए मैंने छोटा सा HABITAT बना दिया है। और ये जराफ के लिए मैंने ये थोड़ा वुडन का नीचे बनाया है यहाँ पे, बट अभी ये बारिश में बाहर ही घूम रहा है। और अभी ये जराफ ज़्यादा बड़ा है नहीं, मतलब इसकी एज काफ़ी कम है अभी तो। ये OSTRICH में काफ़ी सारे हो गए थे, अभी तो मैंने तीन चार ही छोड़े हैं यहाँ पे, ये चार हैं और एक ही छोटा OSTRICH है। इसमें पंद्रह से भी ज़्यादा हो गए थे, सबको मैंने निकाल दिया क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कंजेस्टेड हो रहा था यहाँ पे। और उसके अलावा मैं कछुए भी ले आया हूँ, ये रे दो कछुए। और ये जो कछुओं का HABITAT मैंने बनाया है ये ऐसा बनाया है कि इसमें जो ग्लास लगा हुआ है ये वन साइडेड ग्लास है, मतलब अंदर से नहीं दिखता और बाहर से दिखता है। तो यहाँ से दिख सकता है, यहाँ से दिख रहा है और इस साइड से नहीं दिखेगा। तो इस साइड से क्या है, अपने जितने भी एनिमल्स ऐसे HABITAT में रखेंगे इसमें वन साइडेड ग्लास रखा होगा तो उसमें एनिमल्स ज़्यादा विजिटर्स को देख के अनकंफर्टेबल नहीं होता, तो अपने कंफर्ट में रहता है नॉर्मली एनिमल, इसलिए वन साइड ग्लास यूज़ किया जाता है। और ये वन साइडेड ग्लास पहले अनलॉक नहीं हुआ था, मैकेनिक से रिसर्च करवाई मैंने, उसके बाद ये जाके अनलॉक हुआ। और बाकी यहाँ से ही मैंने ये फ्लैमिंगोज थोड़े निकाल दिए हैं और यहाँ से पिकॉक्स भी जो है निकाल दिए हैं और ZEBRA भी हटाए हैं, ZEBRA भी काफ़ी सारे हो गए थे तो ये भी ट्रेड सेंटर में भेज दिए हैं। तो ये एक बार ट्रेड सेंटर में यहाँ पे काफ़ी सारे एनिमल्स हैं, तो ये काफ़ी सारे PEACOCK हैं यहाँ पे। और ये मैंने अभी CHIMPANZEE नया परचेज किया है, इसके लिए भी HABITAT नहीं बनाया, इसके लिए भी HABITAT बनाना है। इसका HABITAT थोड़ा डिफरेंट तरीके का बनाना है, उसमें पानी वगैरह की रिक्वायरमेंट है, मतलब ये बाहर ना निकल पाए तो उसको थोड़ा सा अभी टाइम लगेगा बनाने में, उसको आज बना लेंगे। और ये PEACOCK तो काफ़ी सारे निकाल रखे हैं, ये ZEBRA है, और ये एंटीलोप भी मैंने नया परचेज़ किया है, इसके लिए भी HABITAT बनाना है। और ये OSTRICH हैं जो निकाले हैं, तो ये काफ़ी सारे एनिमल जो निकाले हैं वो यहाँ पे है। और इसके अलावा मैं और भी एनिमल लेके आया हूँ। इसके अलावा एक तो चीता वापस आ चुका है। यहाँ वाले HABITAT में पहले टिम्बर वुल्फ थी, तो चीता मुझे मिल गया था, चीता मैंने परचेज कर लिया। ये बैठा हुआ है यहाँ पे और ये कुछ खा रहा है बैठ के, नहीं ऐसे ही बैठा हुआ है। और यहाँ पे टिम्बर वुल्फ जो थी उसके लिए मैंने दूसरा HABITAT बना दिया, उसको दूसरे HABITAT में भेज दिया है और वो उस HABITAT में जाके रेस्ट इन पीस भी हो चुकी है। अब बस ये चीता है यहाँ पे और वो वाला HABITAT खाली है, तो उसके लिए टिम्बर वुल्फ मैं और परचेज कर लूँगा या फिर HABITAT वाला किसी और एनिमल को दे दूंगा। तो इसके साथ में जो ये HABITAT बनाया है ये बना दिया HABITAT. और यहाँ पे मैंने ये रखे हुए हैं, ये एंटीलोप है, ये भी मतलब ये बारह सिंगे है, मैंने HINDI में बारह सिंगे ही बोलते हैं जहाँ तक मेरे को ध्यान है। अगर किसी और बोलते हैं तो कमेंट करके बता देना, वैसे बारह सिंगा ही बोलते हैं ये मेरे को, हाँ बारह सिंगा ही लग रहा है। और ये तीन मैं ले आया हूँ यहाँ पे और एक ये रहा। ये इनके लिए HABITAT काफ़ी सफिशिएंट है और ये HABITAT थोड़ा ऊंचे पे है और ऐसे है। और इनके लिए यहाँ पे ये रुकने के लिए मैंने जगह बना दिया और नीचे घास डाल दिया है और ये पूरा वुड का स्ट्रक्चर बनाया है यहाँ पे। बाकी इसके अलावा जो इंडियन राइनोसीरस था जिसका ये वाला HABITAT था, ये भी रेस्ट इन पीस हो चुका है, तो ये भी आज देखना है कि ये भी दूसरा मिल जाए। ये वाला HABITAT खाली पड़ा हुआ है। और इधर जो है जो BENGAL TIGER था उसमें जो फीमेल BENGAL TIGER थी वो भी रेस्ट इन पीस हो चुकी है, उसकी जगह मैं एक मेल BENGAL TIGER ले आऊँ। और इसका खाना डल रहा है अभी। और ये मेल BENGAL TIGER है और ये काफ़ी ज़्यादा बल्कि है, वैसे तो काफ़ी बड़ा है और खाने में पूरा घुस ही गया खाना खाने के लिए। तो इसको तो खाना खाने देते हैं। और ये सामने से मोनोरेल आ रही है, मोनोरेल बीस बीस चल रही है तो काफ़ी सारी दिख जाएंगी। कोई इधर से जाते हुए भी दिख रही होगी, ये यहाँ से निकल के गई। तो यहाँ से काफ़ी अच्छा भी आता है, जो मोनोरेल निकल के जाती है वो बिल्कुल पास से जाती है BENGAL TIGER को देखते हुए। और ये आगे टनल में चली जाती है यहाँ से, और वहाँ पे भी जो है दूसरे एनिमल्स काफ़ी सारे दिख जाते हैं। और इधर जब टनल से निकलेगी तो यहाँ पे चीता के बिल्कुल पास से जाएगी और उस साइड वहाँ पे बारहसिंगा दिख जाएगा। और बाकी मैं यहाँ पे एक रेड PANDA भी ले आया हूँ। रेड PANDA यहाँ पे घूम रहा है, ये रेड PANDA का HABITAT यहाँ तैयार कर दिया है। रेड PANDA ये रहा, ये बैठा हुआ, ये छोटा होता है और जो वो दूसरे वाला है वो तो जायंट PANDA, वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, ये तो काफ़ी ज़्यादा छोटा है और काफ़ी सही भी लग रहा है। और ये अभी एक ही है, इस वाले HABITAT में अभी एक और आ सकता है, तो यहाँ पे एक और लेके आऊँगा अभी। और ये खड़ा होकर दिखा रहा है, सही है, काफ़ी छोटा साइज़ की मैक्सिमम साइज़ इसका यही है शायद। और ये यहाँ पे अपने दो कैमल हैं, ये कैमल यहाँ घूम रहे हैं, एक, एक ये रहा और दूसरा कहाँ पे है, दूसरा यहाँ पे सोया पड़ा है, सोया पड़ा है ये, हाँ सो ही रखा है ये, ऐसे कैसे मिट्टी में मुंह दे के सो रखा है। अब CHIMPANZEE के लिए HABITAT तैयार कर लेते हैं। और एक HABITAT मैंने और बनाया है यहाँ पे ऊपर, वो खाली है, वो बनाया है इस साइड यहाँ पे। और ये तो अपना भालू वाला है, और यहाँ से जो है भालू आपस में लड़ रहे थे, तो यहाँ तीन भालू थे, एक जी मैंने एक ही भालू छोड़ा है यहाँ पे, और बाकी जो है दो भालू को मैंने दूसरे HABITAT खाली पड़ा हुआ था वहाँ भेज दिया है। और टिम्बर वुल्फ के लिए मैंने ये वाला HABITAT बनाया था, इसमें पानी भी था, बट अभी वो रेस्ट इन पीस हो चुकी है, तो यहाँ पे तो अभी कुछ नहीं है। यहाँ पे एक और एनिमल ला सकता हूँ। और यहाँ पे एक HABITAT एक खाली पड़ा हुआ था, तो मैंने एक भालू को यहाँ भेज दिया। इसमें एक भालू होगा, कहाँ पे गया, शायद वेट लेके गई होगी उसको, इधर तो है नहीं। और यहाँ पे काफ़ी सारे ये क्रोकोडाइल हो गए हैं, ये छोटे छोटे काफ़ी सारे दिख रहे हैं यहाँ पे। और ये घास में अंदर गायब से हो जा रहे हैं। एक काम करता हूँ, यहाँ की घास को ना मैं छोटी कर देता हूँ, ये घास काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो रही है, इससे विजिटर्स को दिखता नहीं है कि यहाँ पे कौन सा एनिमल है। तो यहाँ पे ये छोटे वाली घास है, ये सारे में ही कर देता हूँ, उसका साइज़ थोड़ा बढ़ा के। तो अब ये क्रोकोडाइल आराम से दिख जाएंगे, बड़ी घास में छुप के बैठे हुए थे। ये रहे अब यहाँ पे एक ये छोटा, एक ये रहे, और ये पानी में कितने सारे घूम रहे हैं। ये यहाँ पे चार पाँच छः सात आठ, और एक तो ये पानी के अंदर ही तैर रहा है यहाँ पे, आराम से बैठा हुआ है, तैर क्या रहा है। ये रहा, पानी के नीचे से देखूँ तो यहाँ से दिख रहा है। तो अभी मुझे CHIMPANZEE के लिए HABITAT बनाना है, और अभी देख लेता हूँ और कौन कौन से एनिमल हैं जिनके लिए HABITAT बनाना है। वैसे तो अभी CHIMPANZEE है अपने पास खाली, और ये एक ये वाला एंटीलोप है, इसको तो शायद मैं उनके साथ भी छोड़ देता हूँ, नॉर्मल वालों के साथ। ये थोड़ा डिफरेंट तरीके का है, एक बार इसको छोड़ के देख लेता हूँ, वहाँ तो इतना इशू नहीं होगा। जो इधर अपने बारह सिंगे यहाँ रखे हुए हैं, इनके साथ ही रख देते हैं यहाँ पे। और CHIMPANZEE के लिए देख लेते हैं, CHIMPANZEE के लिए कैसा HABITAT चाहिए, तो इसका थोड़ा ज़ूपीडिया में सर्च करनी पड़ेगी। तो ये वेस्टर्न CHIMPANZEE का आ गया, और इसको HABITAT चाहिए मिनिमम 780 मीटर स्क्वायर का, और इसको क्लाइंबिंग रिक्वायरमेंट भी चाहिए, मतलब अंदर क्लाइंबिंग के लिए भी कुछ लगाना पड़ेगा, नेचुरल ट्री टाइप का सा, 80 मीटर स्क्वायर का। और ग्रेड थ्री है, क्लाइंब प्रूफ, पाँच मीटर से भी ज़्यादा हाइट रखनी पड़ेगी ये बाउंड्री की, नहीं तो ये ऊपर चढ़ के बाहर निकल जाएगा। और WATER चाहिए सिक्स मीटर वाइड और टू मीटर डीप। और ये जो WATER चाहिए ये चाहिए बाउंड्री के साथ साथ, ताकि ये बाउंड्री के आसपास ना आ सके। तो इसके लिए काफ़ी बड़ी जगह चाहिए होगी, और काफ़ी बड़ी जगह जो अभी अवेलेबल है वो यहाँ पे एक तो ये राइनोसोरस वाला खाली पड़ा हुआ है, यहाँ पे मैं बना सकता हूँ, और उसके अलावा इतनी बड़ी जगह तो कहीं अवेलेबल ऐसी है नहीं। यहाँ पे मैं नई जगह तैयार कर सकता हूँ उसके लिए, बट यहाँ पे पानी का बनाने में थोड़ा सा इशू होगा, और यहाँ पे पूरा रास्ता लेके आना पड़ेगा। और वैसे मैं एक एनिमल और लेके आया था, उसको तो मैं बताना भूल ही गया। वो एनिमल है स्नो लेपर्ड। ये रहा स्नो लेपर्ड, यहाँ पे घूम रहा है, घास के अंदर दिख नहीं रहा ये भी, क्योंकि घास यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो गई है। एक मिनट, यहाँ की घास को भी मैं छोटा कर ही देता हूँ, थोड़ी सी छोड़ देते हैं बड़ी, थोड़ी सी इस साइड यहाँ पे बड़ी घास आ गई, बड़ी घास भी इसको चाहिए होती है, बाकी यहाँ पे छोटी घास कर दी है। और अब दिखाता हूँ ये स्नो लेपर्ड को। और इसके लिए यहाँ पे थोड़ा सा टेम्परेचर मेरे को सही करना पड़ा है, तो मैंने यहाँ पे ये कूलर लगा दिया है। यहाँ पे कूलर लगा हुआ है जो टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा ठंडा रखता है, क्योंकि स्नो लेपर्ड को काफ़ी ज़्यादा ठंड चाहिए होती है। और ये अब बाहर की साइड आ गया, अब दिख जाएगा यहाँ पे, ये रहा स्नो लेपर्ड, और इसकी आंखें अलग ही चमक रही है। तो ये स्नो लेपर्ड काफ़ी खतरनाक लग रहा है वैसे जब मुंह खोल रहा है तो। अभी तो नॉर्मल लग रहा है, और जैसे ही मुंह खोलेगा तब इसके दांत दिखते हैं तो खतरनाक लगता है एकदम। तो इसके मैंने प्रॉपर फेंसिंग कर रखी है। वैसे एक खतरनाक जानवर है, थोड़ा सा इसका सेफ्टी का ध्यान भी रखना पड़ता है, क्योंकि इसने अगर फेंसिंग तोड़ी तो फिर तो ये सीधा बाहर निकल जाएगा।
बाकी यहाँ पे शायद कोई और एनिमल लड़ रहे हैं, मेरे को आवाज़ आई यहाँ पे। यहाँ पे ये लेमार भी जो है काफ़ी ज़्यादा हो चुके हैं, मेरे को लग रहा है ये भी आपस में ज़्यादा ही लड़ रहे हैं। यहाँ इनकी लड़ने की आवाज़ तो आ रही है। इनमें से एक दो को ट्रेड सेंटर में भेजता हूँ। ये ये रही, आपस में लड़ रहे हैं ये वाले। अच्छा ये खाना लेके आया इनका, खाना डाल रहा है। और किधर की साइड लड़ रहा है, आवाज़ तो आ रही, ये लड़ रहे हैं आपस में। अबे लड़ क्यों रहे हो आपस में? ये रे, जाओ वापस जाओ, एक को भेजता हूँ अभी ट्रेड सेंटर में। ज़्यादा हो गए ना ये आपस में भिड़ने लग जाते हैं। ये तो आराम से बैठा है, इसको तो नहीं भेजते। ये जो ज़्यादा कूदा फांदी कर रहा है ना ये वाला, इसको भेजता हूँ ज़रा। हाँ ये सही है, अलग अलग जगह डाल रहा है खाना ना, ताकि एक जगह डालेगा तो सारे जो है लड़ना शुरू कर देंगे, अलग अलग जगह डाल रहा है तो अलग अलग जगह खा लेंगे। और साफ़ सफाई भी ये कर ही रहा है। बाकी CHIMPANZEE के HABITAT के लिए जगह देखनी है, और ये दो भालू है यहाँ पे और एक भालू वहाँ पे है। तो मैं एक काम करता हूँ, जो भालू वाला है उसको CHIMPANZEE के लिए बना देता हूँ, उस भालू को भी वापस यहाँ ही भेज देता हूँ। पहले तो वेट उसको ले गया है यहाँ से ना। तो ये वाला HABITAT मैं CHIMPANZEE को देता हूँ, ये खाली पड़ा हुआ है। अब इसमें साइडों में पानी करना पड़ेगा, छः मीटर वाइड और दो मीटर डीप। तो यहाँ पे इधर नीचे खोदना शुरू करता हूँ, इधर की साइड पूरा पानी के लिए बनाना पड़ेगा, सारी साइड नहीं तो वो बाहर निकल जाएगा। तो इसके चारों तरफ मैंने पानी के लिए डिगिंग तो कर दिया है, बट ये यहाँ से इसका ये जो शेल्टर था ये हटाना पड़ेगा, ये तो वो शेल्टर पे चढ़ के ऊपर से भाग जाएगा। और इस शेल्टर को पहले हटा लेता हूँ मैं यहाँ से, और इसको बीच में लगा देंगे, इसको मूव करना पड़ेगा। तो इस शेल्टर को फिलहाल मैंने डिलीट कर दिया, हीटर को भी डिलीट कर देता हूँ। और क्योंकि यहाँ पे शेल्टर दूसरे वाला बनाऊंगा CHIMPANZEE के लिए अलग तरीके का, यहाँ पे भी जो है पूरा पानी का डिगिंग कर देता हूँ। और ये इसके गेट का देखना पड़ेगा, इसका गेट मेरे को अलग तरीके से बनाना पड़ेगा, क्योंकि ऐसे तो यहाँ पे अपने कीपर्स को आने के लिए जगह भी चाहिए, और मैंने यहाँ से अगर जगह दी तो वो यहाँ से जो है इस पर चढ़ जाएगा, बट इन फेंसेस पे चढ़ भी नहीं सकता क्योंकि ये फेंसेस ना इलेक्ट्रिक वाली है, तो इनमें इलेक्ट्रिक करंट चलता रहता है, तो यहाँ पे जो है इसके आसपास तो नहीं आएगा। बट फिर भी इसको मैं ऐसे करता हूँ जैसे मैंने लेमार वाले में बनाया ना, लेमार वाले में मैंने क्या किया है, मैंने थोड़ा सा गेट अंदर की तरफ करके पानी में से निकाला है, तो वैसे ही कर लेता हूँ। पहले उसके लिए मेरे को यहाँ से वाला गेट डिलीट करना पड़ेगा, ये FENCE भी यहाँ से थोड़ी हटानी पड़ेगी, ये भी हटा दी। और अब इन फैंसेस को ना अंदर से घुमा के लेके आना पड़ेगा।
One hour later.
तो ये फैंसेस मैंने ऐसे बना दिए हैं, यहाँ से ये रास्ता रहेगा और ये पानी का साइड में सारा का सारा रहेगा, और यहाँ पे इसका गेट लगाना है और थोड़ा सा इन फैंसेस की सबकी हाइट इंक्रीज़ करनी है, क्योंकि CHIMPANZEE के लिए कितनी हाइट चाहिए थी एक बार देख लेता हूँ। यहाँ पे पाँच मीटर चाहिए थी, तो हाइट तो काफ़ी ज़्यादा चाहिए थी, तो सारे की सारी फैंसेस को पाँच मीटर का करता हूँ, सिलेक्ट ऑल, और इन सबको जो है करता हूँ रेज अभी।
और पाँच मीटर की, और ये सात वाली भी रेज हो रही है, GHADIYAL वाली, उसको भी कर ही देता हूँ रेज ना, वो भी कोई बात नहीं, पाँच मीटर में सेफ़ रहेगा, उधर से भी नहीं निकल पाएगा। तो ये सारी की सारी मैंने पाँच मीटर रेज कर दिया है। हाँ ये पाँच मीटर की हाइट होगी। अब ये फेंसेस तो काफ़ी ज़्यादा ऊँची हो गई है। अब बस करना क्या है, यहाँ पे गेट लगाना है कीपर्स के जाने के लिए। तो गेट तो मैं यही वाला यूज़ कर रहा हूँ जो मैं हमेशा यूज़ करता हूँ। ये वाला गेट सबसे सही है। अभी इस गेट को जो है रास्ते से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो इस गेट को इस रास्ते से कनेक्ट करने के लिए यहाँ से ले जाके, और ये हो गया इससे कनेक्ट। अब ये CHIMPANZEE के लिए रेडी है। CHIMPANZEE को तो यहाँ बुला लेता हूँ, पर पानी नहीं भरा, पानी भर देता हूँ एक बार यहाँ पे। ये आ गया पानी यहाँ तक, थोड़ा सा और ऊपर लेवल इतना काफ़ी है। छः मीटर चाहिए था, छः मीटर हो गया होगा। बाकी एक बार CHIMPANZEE आ जाएगा, पता भी चल जाएगा, अगर भाग सका तो यहाँ से छः मीटर नहीं होगा। और अभी इंपॉर्टेंट अलर्ट्स क्या आ रहे हैं, कौन सा एनिमल वगैरह भाग गया? ओ डेंजरस एनिमल, ये अब जिराफ कैसे बाहर आ गया? वहाँ पे क्या हो, कैप्चर करो भाई इसको, ये कहाँ से बाहर निकल गया? ये अरे क्या हो गया है, यहाँ से सारे गेस्ट भाग गए हैं। अबे जिराफ ने तो आतंक मचा दिया। क्या हुआ जिराफ के HABITAT में, ये कहाँ से निकला है? इधर से तो सही है, इधर से तो नहीं टूटा, इधर से भी नहीं टूटा, निकल कहाँ से गया ये? इसके भी फैंसेस ना इलेक्ट्रिक वाले कर देता हूँ। ये है इलेक्ट्रिक वाले, और इनकी थोड़ी सी हाइट इंक्रीज करता हूँ। जिराफ की हाइट ज़्यादा ही होती है वैसे, इसको भी पाँच मीटर तक ही ले जाता हूँ। हाँ अब ठीक है, पाँच मीटर तक कर दिया, अब तो जिराफ का निकलने का चांस नहीं होगा। तो ये ले के उठा के यहाँ से, इधर तो नहीं है, वो वहाँ भेज ही रहेंगे जिराफ के HABITAT में। आ गया है जिराफ यहाँ पे, छोड़ दिया इसको। तो ये मेरे को लग रहा है जो फैंसेस थे ना उनके ऊपर से निकल के चला गया। फैंस काफ़ी छोटे थे। अभी बैठा है यहाँ पे आराम से, स्प्रिंकलर के मजे ले रहा है ये। ये स्प्रिंकलर चल रहा है, इसके पानी इसके ऊपर लग रहा है तो उसको मज़ा आ रहा है। CHIMPANZEE को बुला लूँ, CHIMPANZEE का HABITAT भी रेडी है, उसका एक काम कर रहा था ये जिराफ यहाँ पे भागा तो उसके अलर्ट के चक्कर में मैं इधर आ गया। पानी तो भर दिया इसमें, बस CHIMPANZEE को बुलाना है अब। तो CHIMPANZEE अपने ट्रेड सेंटर में है, CHIMPANZEE को यहाँ से कर लेते हैं, बुला लेते हैं इस वाले में यहाँ पे। तो CHIMPANZEE को यहाँ शेड्यूल कर दिया, आने वाला ही होगा। और अपना बैलेंस एक लाख डॉलर से ऊपर हो चुका है। पहली बार अपना ZOO एक लाख डॉलर से ऊपर गया है। तो अब ZOO अच्छा खासा प्रॉफिट में आ गया है। और ये प्रॉफिट मेनली आया है सारा का सारा मोनोरेल की वजह से। मोनोरेल से ही सारा प्रॉफिट हो रहा है। अभी कंजर्वेशन क्रेडिट्स भी हज़ार से ऊपर हो चुके हैं। तो मैंने LION देखा था, LION फोर्टीन हंड्रेड कंजर्वेशन क्रेडिट का मिल रहा था। तो वैसे एक बार देख लेता हूँ क्या था, रेट कम हो गया। अगर LION मिल जाएगा तो LION लेके आना है और LION के लिए एक HABITAT बनाना है। अभी तो कोई लिस्टिंग ही नहीं आ रही है LION की, नहीं। उसके अलावा कोई और ढंग का एनिमल मिल रहा हो, जैसे ये कैमल तो है, BENGAL TIGER में ये एक फीमेल मिल रही है 884 की। फीमेल ले लेते ज़्यादा बेटर है क्योंकि एक BENGAL TIGER है अपने पास, तो ये फीमेल ठीक है, इसकी एज भी ठीक है, 6.8 ईयर्स की है, तो इसको मैं अडॉप्ट कर ही लेता हूँ। इससे फ़ायदा ये होगा कि काफ़ी सारे BENGAL TIGER और हो जाएंगे। तो BENGAL TIGER का HABITAT एरा, इसको यहाँ भेज देता हूँ।
एक मेल BENGAL TIGER हो गया, एक फीमेल BENGAL TIGER हो गई। और ELEPHANT भी एक और लेना है तो ये फीमेल ELEPHANT मिल रही है, बट ये फिर वही इतना ज़्यादा महंगी है, eleven hundred twenty two conservation credit. अभी जितने कंजर्वेशन क्रेडिट थे सारे तो मैंने खर्च कर दिए, वन ट्वेंटी नाइन बचे हैं और सारे गैस भाग गए। तीन हज़ार से ज़्यादा गेस्ट हो चुके थे और अभी पंद्रह सौ कुछ गेस्ट है। वो जिराफ ने जब बाहर निकल गया तो सारे गैस को भगा दिया उसने। अब आ तो रहे हैं धीरे धीरे करके, हाँ हाँ आने लग गए हैं, भीड़ होने लगी है फिर से। और अपने मोनोरेल के यहाँ पे भी भीड़ लगी हुई है, हाँ तो क्यू लगा ही रहता है। और अब CHIMPANZEE को देख लूँ, CHIMPANZEE आ गया हो तो आ गया, यहाँ पे बैठा हुआ है रहा। ये मेल है फीमेल है? ये फीमेल CHIMPANZEE है, ठीक है। इसके बाद एक मेल CHIMPANZEE और ले लूँगा तो इनके भी काफ़ी सारे CHIMPANZEE हो जाएंगे यहाँ पे, पर ये HABITAT छोटा ना पड़ जाए। बाकी इसके लिए शेल्टर बनाना है, शेल्टर और वुडन वाले काफ़ी सारे आए हैं और उसके लिए एक ट्री भी लगाना था मेरे को अंदर ना, जिसको क्लाइंबिंग का भी चाहिए था, तो एक ट्री लगाए थे बढ़िया सा इसके लिए। तो एक तो मेरे को ये वाला सही लग रहा है, ये लगा देता हूँ यहाँ पे, और एक थोड़ा ऊंचे वाला लगा देता हूँ। एटी मीटर की हाइट चाहिए थी ना, तो थोड़ा ऊंचा भी लगाना पड़ेगा। ये वाला जो छोटा ही है, हाँ ये वाला काफ़ी ऊंचा है, काफ़ी ऊंचा क्या, काफ़ी ज़्यादा सही है, हाँ ये ठीक है। और बाकी एनरिचमेंट के लिए देख लेते हैं, CHIMPANZEE के एनरिचमेंट के लिए क्या क्या चाहिए। एनरिचमेंट के आइटम्स भी सारे रख ही दूंगा। कार्डबोर्ड बॉक्स चाहिए, स्प्रिंकलर चाहिए, grab ball, ice block, mirror mobile, musical keyboard भी चाहिए इसको। काफ़ी सारी चीज़ें हैं, सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, ये सारी यहाँ मिल जाएंगी HABITAT में, एनरिचमेंट आइटम्स में। तो इसको एक तो ये ब्लॉक ऑफ आइस चाहिए, आइस ज़्यादातर सब एनिमल्स को पसंद आ रही है। उसके बाद क्लाइंबिंग के लिए भी है, ये छः मीटर वाला है और ये कितना है, ये दो मीटर वाला है। क्लाइंबिंग का तो छोड़ो, क्लाइंबिंग का तो मैंने लगा दिया, क्लाइंबिंग का तो ये पेड़ वेड़ ठीक है। और ये म्यूजिकल कीबोर्ड चाहिए था इसको, हाँ चढ़ तो रहा है पेड़ के ऊपर, एक इसके लिए म्यूजिकल कीबोर्ड रख देते हैं। और मिरर चाहिए था कुछ, हाँ ये मिरर मोबाइल करके पता नहीं क्या है, मिरर भी चाहिए इसको CHIMPANZEE को, उसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है। उसके अलावा चाहिए कार्ड बॉक्स, स्प्रिंकलर और ग्रैब बॉल। और कार्ड बॉक्स तो रख दिया, और स्प्रिंकलर चाहिए, स्प्रिंकलर ये यहाँ पे लगा देता हूँ, यहाँ पे ठीक रहेगा। और इसके अलावा चाहिए ग्रैब बॉल, ये रही ग्रैब बॉल। तो ये काफ़ी सारे आइटम लगा दिए, तो अपना CHIMPANZEE जो है यहाँ पे खुश रहेगा। तो इसको देख लेते हैं फीमेल CHIMPANZEE क्या कर रही है। और घास तो थोड़ी बड़ी ही रहने देते हैं इसके लिए, या थोड़ी घास शॉर्ट कर दूँ, मेरे को ज़्यादा बड़ी लग रही है यहाँ से, थोड़ी सी घास को कम कर देता हूँ जैसे, ताकि अपने गेस्ट को ये आराम से दिख सके, नहीं तो घास में जो है छुप के बैठा रहेगा। इधर वाली को सारी घास को छोटे कर देता हूँ, इससे विजिबिलिटी अच्छी खासी रहेगी। थोड़ी थोड़ी छोड़ देते हैं बीच बीच में, हाँ इतना तो काफ़ी है। मेरे को शक्ल से ऐसे क्यों लग रही है जैसे ये खुश ना हो? इसको मेरे ख्याल से ये, ये अकेले है शायद, इसलिए खुश नहीं हो रही। बट ये एक CHIMPANZEE भी काफ़ी ज़्यादा महंगा आया था ये कंजर्वेशन क्रेडिट्स में, अब दूसरा भी देखना पड़ेगा, कंजर्वेशन क्रेडिट्स सब इकट्ठे हो जाएंगे तभी ले पाऊंगा। अभी फिलहाल तो इसको यहाँ पे अकेले ही छोड़ना पड़ेगा।
हाँ ये देखने में उदास सी लग रही है। कोई नहीं, अभी देख लेता हूँ, ट्राई करता हूँ, एक बार कोई पैसों में मिल जाए। कुछ एनिमल्स पैसों में भी मिल जाते हैं और कुछ जो है कंजर्वेशन क्रेडिट में मिलते हैं। अब यहाँ CHIMPANZEE देखते हैं, अगर पैसों में मिल गया तो अपना काम सही बन जाएगा। अभी तो कोई अवेलेबल नहीं है, जैसे अवेलेबल होगा मैं एक और परचेज करके इस HABITAT में रख दूंगा। किधर गई? उधर ही गई, अकेले ही घूम रहे हैं यहाँ पे। अभी ये इंडियन राइनोसोरस वाला खाली पड़ा हुआ है HABITAT, कुछ अलर्ट आ रहा है, कोई और एनिमल निकल गया बाहर। कौन सा निकला है? ये बारह सिंगा निकल गया। इमरजेंसी कैप्चर के हज़ार डॉलर्स ने और लगवा दिए। और ये कहाँ से निकल गया? इधर तो कहीं जगह है नहीं, HABITAT तो टूटा भी नहीं है ये। इधर से कहीं से तोड़ दिया क्या HABITAT ये वाला? और ये कौन से वाला बाहर निकला है? चार तो मैंने रखे ही थे, ये वाला कहाँ से आ गया? तो ये छोटे वाला है, चार मैंने रखे थे, यहाँ मेल फीमेल भी थे। तो ये एक बेबी एंटेलोप है, मतलब बेबी बारह सिंगा है ये, और ये सिर्फ पॉइंट थ्री ईयर्स का है, मतलब तीन महीने का है। ये बाहर निकल गया, इसको अभी अंदर मूव करवा देते हैं। और ये बाहर निकलने के लिए इसने कहीं नीचे से रास्ता बना लिया गया यहाँ फेंसिंग में से। यहाँ भी इलेक्ट्रिक फेंसेस लगा देता हूँ, फिर तो नहीं निकल पाएगा। इन वाली फेंसेस को भी चेंज करूँ यहाँ पे, ऐसे नॉर्मल फेंसेस में तो ये भाग रहे हैं एनिमल ना। इसकी सारी फेंसेस को ना इलेक्ट्रिक वाली कर देता हूँ, ये इलेक्ट्रिक, और थोड़ी इसकी हाइट भी बढ़ाता हूँ। वैसे तो हाइट की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है नहीं, तीन मीटर से ज़्यादा कर दिया, इतना काफ़ी है, अब तो नहीं निकल पाएगा। और इसने लाके इसको अंदर छोड़ भी दिया। और ये कितना छोटा है देखूँ उसको ज़रा। ओ ये तो बहुत ही ज़्यादा छोटा है, ये कहीं मेरे को लग रहा है थोड़ी बहुत जगह मिल गई होगी, उससे ही पार हो गया। और कितनी तेज़ दौड़ रहा है, खेल ले यहीं पे। अब तो इलेक्ट्रिक वाली फेंसेस लगी हैं, अब नहीं निकल पाएगा बाहर। तो काफ़ी सारे एनिमल्स हो चुके हैं यहाँ पे और काफ़ी अच्छे अच्छे भी लग रहे हैं, और उनकी जो है पॉपुलेशन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। और ये चीता भी अकेला है, चीता के लिए भी देखना है। यहाँ पे थोड़े से और चीता आएंगे, और चीता का HABITAT तो मैंने काफ़ी बड़ा बनाया है, यहाँ पे चार पांच चीता आराम से रह सकते हैं। और चीता वाली फेंसेस तो वैसे ठीक है, अभी तक तोड़ी नहीं है इसने, बट अगर इसने तोड़ी तो इसकी भी इलेक्ट्रिक वाली लगा देंगे। अब इंडियन राइनोसोरस का देख लेता हूँ कि राइनोसोरस मिल गया तो परचेज कर लेते हैं, नहीं तो किसी और एनिमल को दे देता हूँ ये वाला HABITAT. तो इंडियन राइनोसोरस मिल रहा है, बट 351 कंजर्वेशन क्रेडिट्स का है और अभी मेरे पास 268 है। नॉर्मल बैलेंस काफ़ी अच्छा खासा हो गया है और अभी कुछ देर में दो लाख पहुंच जाएगा इस हिसाब से, क्योंकि one lakh sixty seven thousand तो हो चुका है, बट कंजर्वेशन क्रेडिट कम है। अभी पैसों में देख लेते हैं, कोई पैसों में मिल जाए, पैसों में भी तो काफ़ी सारे एनिमल मिल ही रहे हैं। ये बाइसन मिल रहा है, बाइसन लेके रख दूँ यहाँ टेम्प्रेरी या तो मैं। और ये क्या है, ये तो टैपिर है, पता नहीं क्या है ये। चीता वैसे मिल रहा है, और ये, ये हिप्पोपोटामस मिल रहा है 261 का, ये ले लेता हूँ, इसको यहाँ पे रख देते हैं।
इसको भेज देते हैं यहाँ पे। अब बस ये आ जाएगा तो ये वाला HABITAT भी खाली नहीं रहेगा। खाली HABITAT से नुकसान ये होता है कि जब गेस्ट आते हैं और कोई एनिमल नहीं दिखता HABITAT में तो जो हैप्पीनेस मीटर है वो डाउन हो जाता है। तो इससे जो है मैं अपने ज़ू के बाद में रेट नहीं बढ़ा सकता, मुझे रेट डाउन करने पड़ते हैं क्योंकि गेस्ट इतने खुश नहीं होते ज़ू से, तो अच्छा रिव्यू देके नहीं जाते। इसलिए ये है कि कोई सा भी HABITAT खाली ना रहे, चाहे उसमें दूसरा एनिमल रख लूँ, बट HABITAT में कोई ना कोई एनिमल रहना चाहिए। और फिलहाल ये वाला जो बर्नी बेक है, इस साइड तो गेस्ट कम ही आते हैं क्योंकि इस साइड तो मैं ये बना रहा हूँ, इस साइड ये वाला HABITAT खाली है, उधर बहुत दूर जाके वहाँ पे BENGAL TIGER है, इधर एक ही चीता है, उधर बारह सिंगा मैंने अब ला के रखे हैं। बट धीरे धीरे गेस्ट यहाँ पे आने लग जाएंगे क्योंकि यहाँ पे भी अच्छे अच्छे एनिमल आ जाएंगे। तो ये वाला बर्नी बेक भी चलने लग जाएगा। फिलहाल तो कुछ नहीं चल रहा है, खाली पड़ा हुआ है। और यहाँ पे जो अपनी वर्कर है वो भी जो है छुट्टी पे चली गई है क्योंकि कोई आ ही नहीं रहा इधर। और वैसे ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, यहाँ पे बैठने की जगह भी है, यहाँ पे बैठ के भी एंजॉय कर सकते हो और यहाँ से लेके इधर बैठ के भी खा सकते हैं। बाकी जो है ना एक ही ENTRANCE के वहाँ पे भी लगा रखा है, वहाँ पे तो काफ़ी अच्छी खासी भीड़ रहती है। तो ये यहाँ पे हिप्पोपोटामस आ गया और ये कितना ज़्यादा बड़ा है और इसको मेरे ख्याल से पानी काफ़ी ज़्यादा पसंद है, इसके लिए तो पानी है यहाँ पे। इसका भी एक बार ज़ूपीडिया में देख ही लेता हूँ, उसका मैंने देखा नहीं है, इसका तो मैंने ऐसे ही परचेज कर लिया। तो हिप्पोपोटामस का आ गया और इसके लिए HABITAT में पानी की रिक्वायरमेंट है, मतलब इसका तो जितना HABITAT की आ रही है 1004 मीटर उसका उतनी पानी की भी आ रही है, बट इतना पानी यहाँ पे है नहीं, तो जितना पानी है उससे काम चला लेगा अभी, इतना पानी सफिशिएंट है और पानी में ही जाने वाला है मेरे को लग रहा है। और एक और एनिमल बाहर निकल गया, अब कौन सा एनिमल, अभी कैसे बाहर निकले जा रहा है, ये फिर से बाहर निकल गया। भाई इसको कैप्चर कर लो, इसके लिए बाद में सोल्यूशन ढूंढेंगे कुछ, इसको अभी डब्बे में ही रहने दो। निकल कहाँ से रहा है ये, ये यहाँ से कहीं चढ़ बढ़ के कूद वूद रहा है क्या? तो इन्होंने वर्कर्स ने इसको अंदर भेज दिया, चलो कोई बात नहीं, इसको यहाँ पे अंदर आ जाएगा तो पता भी चल जाएगा ये निकल कहाँ से रहा है। एक मिनट देखता हूँ इसको ज़रा ऑब्जर्व करूँ, ये निकल, ये यहाँ से अंदर से तो नहीं निकल पाएगा, ये निकल जाएगा। अभी देखता हूँ ये फिर से निकलने का ट्राई करेगा यहाँ से। वही कैसे आवाज़ निकाल रहा है, भागा कहाँ भागा, अब तो निकलने की कोशिश नहीं कर रहा, अब निकल, अब मैं देखूँ कहाँ से निकलता है, वहाँ से मैं उस चीज़ का सोल्यूशन कर दूंगा। यहाँ से तो नहीं निकला अभी भी। ये पता है कहाँ से निकल सकता है, मेरे को क्या लग रहा है, ये यहाँ से शायद जंप कर गया होगा ये, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जंप कर जाते हैं ये। इसको हटाता हूँ यहाँ से HABITAT को, यही एक ऑप्शन दिख रही है मेरे को जहाँ से ये जंप करके जा रहा होगा। इसको पूरे को मूव करके ना बीच में ही लगा देता हूँ यहाँ पे इधर की साइड, ताकि ये ज़्यादा जंप ना कर पाए। यहाँ से तो ज़्यादा जंप ना कर पाएगा, इधर ठीक है।
या फिर इसको हटा ही देता हूँ। ये थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लगा दिया मैंने इनके हिसाब से, इनको ओपन में रहने देता हूँ। तो ओपन में ठीक है, इनको इतनी रिक्वायरमेंट है नहीं। अभी बाद में अगर इनके लिए बनाना होगा तो यहाँ पे एक केव टाइप की से बना दूंगा, वो ज़्यादा बेटर रहेगी, क्योंकि यही एक था जो मेरे को लग रहा है कि इसके ऊपर चढ़ के इसने जंप किया होगा। बाकी अभी निकला नहीं है, अभी फिर से निकला तो पता चल जाएगा। और बाकी अपना बैलेंस भी जो है दो लाख डॉलर से ऊपर हो चुका है। सारा बैलेंस जो जितना प्रॉफिट आया वो सारा सारा मेनली मोनोरेल की वजह से आया, क्योंकि मोनोरेल से ही सबसे ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है। जैसे मोनोरेल से अभी कितनी भीड़ लगी हुई है, ये भीड़ यहाँ तक पहुँच गई है। और ये मैंने यहाँ तक भी देखी है कि यहाँ तक पूरी फुल हो गया था पूरा, यहाँ तक क्यू लग गई थी। और अभी भी गैस जो आ रहे हैं इधर की साइड काफ़ी सारे आएंगे, ये आ गए यहाँ पे। बाकी इसके प्लेटफॉर्म को भी इंप्रूव करना है, इसके ऊपर रूफ वगैरह बनानी है, तो वो इसकी रूफ वगैरह काम भी मैं जल्दी स्टार्ट कर दूंगा। बाकी फिर आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।